तो दोस्तों चलो आज के इस वीडियो की शुरुआत करते हैं चित्रकारी से अरे नहीं भया इस चित्रकारी के लिए हमें पेंटिंग कलर्स की जरूरत बिल्कुल नहीं है और नहीं किसी पेंटिंग ब्रस की इसके लिए हमें चाहिए एक सिलाई मशीन कुछ रंग विरंगे धागे और एक स्विंग मसीन आर्टिस्ट तो इसी खोज के लिए हम आप पहुँचे हैं पटियाला के दरजी बजार जहां अपनी एक छोटी सी दुकान में कलाकारी करते हैं वर्ल्ड फेमस स्विंग मसीन आर्टिस्ट अरोण बजाज तो चलिए अब जब हम यहां आही गए हैं तो अरोण जी से जानते हैं कि आखिर उन्होंने और कब शुरू किया सिलाई मशीन से चितरकारी का सफर मैंने क्या किया मेरा फादर का काम था स्टीचिंग का वो सिलाई का काम करते थे तो उन्होंने कहा कि दुकान पे आओ और आपे काम करो मैं भी उनके साथ स्टीचिंग का काम करने लगया मुझे स्टीचिंग में इतना शौंप नहीं था इंटरस्ट नहीं बना मैंने मरॉडरी का काम चुरू किया सूतों पे करता था लोगों की अच्कन बनाता था शेयरवानी बनाता था इन रंग बिरंगे धागों के साहरे जहां दुनिया भर के दरजी सिर्फ कपडों की सिलाई करते हैं तो वहीं अरुण बजाज अपने अनोखी अंदाज और क्रियेटिव माइंड का इस्तेमाल कर सिलाई मशीन से पेंटिंग्स बनाते हैं लेकिन अब ये जानना है कि अरुण जी आपको ये आइडिया आया तो आया कहां से तो पैर का टाइम था जून का टाइम था गर्मियों का लाइट गई हुई थी मैं सो रहा था मेरे सामने एक कलेंडर लगा हुआ था उसमें गुर्णानग देव जी का जो पिक्च्छता बो बना हुआ था पोटो बनी हुए जी वो कलेंडर हिंड रहा था बिना हवा से उसको देखता देखता मैं सो गया बस पता नहीं क्या हुआ आदे घंटे बाद मैं उठके ये सोच रहा था कि यह क्या हुआ जैसे मुझे परबात्मा नहीं किया है कि तू ये कर सकता है तू ये कर दिए वैसे तो हर किसी को रंगों से पेंटिंग बनाना भी काफी मुश्किल लगता है और इन भाई साहाब को देखिए इन्होंने तो पेंटिंग करने का अंदाज ही बदल दिया है जरा बताएंगे कि अरुन जी आप ये कमाल कर कैसे लेते हैं मैंने एक चीज यही सोची है जिंदगी में कि अगर आप मेहनत करोगे ये मत सोचो कि पता निकल कुछ बनेगा या नहीं बनेगा जिस बंदेने काम्याब होना होता है वो रुपता नहीं है अरे भाई सहाब सिर्फ देश है नहीं बलकि दुनिया भर में अपनी स्विंग मशीन के जादू से मशूर हो चुके अरुन बजाज ने एक ऐसी भगवान श्री क्रिशन की तस्वीर बनाई है जिसके नाम पांच वोर्ड रिकॉर्ड धर्ज है क्यों चौक गए ना अरे जनाब ये दुनिया से सिलाई मशीन से बनी सबसे लंबी धागे की तस्वीर है जिसको बनाने में लगा है अठाइस लाख मीटर लंबा धागा लोड ओफ क्रिशना का पोर्टेट बनाया जो 6 पीट लॉंग और 4 पीट लार्ज है जिसको बनाने में मुझे 3 साल लगे और उसमें 28,36,000 मीटर धागा लगा हुआ है वो दुनिया की सबसे लंबे धागी की तस्वीर है सिलाई मशीन से जिसके मुझे वर्ल रिकॉर्ड भी तो दोस्तों आज के इंस्पाइरिंग इंडियन की कहानी आपको कैसी लगी हमें हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं